Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है who likes you, कौन आपको पसंद करते हैं, उनकी किस तरीके की feelings है आपके लिए। ये एक timeless कलेक्टिव reading है, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज it is छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Seven of wands, okay. Next आ रहा है यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे knight of swords, Aries, oh sorry Libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स, एक और देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ सॉर्ड्स। यहाँ पे जो है किसी से आपकी नहीं लेकिन इनडायरेक्टली आपके ग्रुप की किसी से या किसी ग्रुप से जो है वो थोड़ी तू तू मैं मैं हुई होगी। अब ग्रुप मैं इसलिए कह रही हूँ, अगर आप किसी इंस्टीट्यूशन में काम करते हो तो उस तरीके से हो सकता है कि ये भाई आपकी आइडियोलॉजी या जैसे होता है आ, ये ग्रुप है या ये डिपार्टमेंट है तो इस डिपार्टमेंट के दूसरे डिपार्टमेंट से थोड़ी सी अनबन हो गई है, किसी भी कारण से हो सकती है, तो उसमें ये पर्सन है। या फिर अगर आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में हो तो जैसे कि होता है कि हाउसेज होते हैं अलग अलग, अगर स्कूल्स में हैं तो डिफरेंट तरीके के हाउसेज होते हैं या फिर डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं जिनकी आपस में नहीं बन रही है या इस तरीके से, तो वो जो है आपसे डिफरेंट है। डिफरेंट डिपार्टमेंट हो सकता है, डिफरेंट कॉलेज हो सकता है, कुछ इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे जो है ये पर्सन आपको पसंद करते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे यह है कि आप दोनों का आमना सामना जो है वो लड़ाई का बीच बचाव करते हुए ही हुआ होगा। आप अपने डिपार्टमेंट को या अपने जो है ग्रुप को बचा रहे होगे और ये पर्सन भी इस तरीके से कर रहे होंगे। तो एक क्रियोटिक सिचुएशन में जो है आप लोग एक दूसरे के सामने आए हुए और ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जो है एकदम से first and love at first sight हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब फिल्मों में होता है। लेकिन हाँ, आप लोग एक दूसरे को बाय फेस पहचानने लग गए होंगे। तो जब भी आप उस सिचुएशन से या उस आ, कह सकते हैं डिपार्टमेंट में या उस एनवायरनमेंट से अलग कभी मिलते होगे तो हाय हेलो आपकी ज़रूर होती होगी। तो कुछ इस तरीके की चीज़ है। यहाँ पे फोर ऑफ कप्स वाली एनर्जी है, तो ये मिस अपॉर्चुनिटी को दिखाता है कि ये नहीं चाहते हैं ये पर्सन की मिस अपॉर्चुनिटी हो जाए या फिर जो है कन्फ्यूजन में जो है कोई स्टेप्स ना ले पाए। इसकी वजह से नाइट ऑफ सॉर्ड्स आया, बहुत ही तेज़ी से जो है आपकी तरफ आना चाहते हैं। एस ऑफ वॉन्ड्स जो है हमेशा एक्शन टेकिंग को दिखाता है या एक विक्ट्री को, एस ऑफ सॉर्ड्स जो है विक्ट्री को दिखाता है, सक्सेस को दिखाता है कि जो भी ठाना है दिमाग में, मन में, तो उसको कर लेना है, एक्शन लेना है और उसकी तरफ आगे बढ़ना है, तो डरना नहीं है। तो वो वाली एनर्जी है और ये पर्सन आपको अप्रोच करने की इच्छा रखते हैं। I think आप समझ गए होंगे कि मैंने क्या आपको कहा कि ये ये पर्सन है। एक कह सकते हैं विरोधी गट, विरोधी गुट हो गया, वो वाली एनर्जी है।
ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है, तो यहाँ पे म्यूचुअल फ्रेंड्स जो है वो आपके बन रहे हैं इस पर्सन के साथ, और आप भी खुश हो, ये पर्सन भी खुश हैं, तो कुछ हद तक आप दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते हो, लेकिन ये पर्सन आपको ज़्यादा पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स है, तो इस पर्सन को आपका बर्थडे भी याद होगा, या फिर जो है, अ, ये पर्सन ने जो है आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन की बर्थडे कब है, क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं उसको जो है ढूंढ निकाला होगा। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ सॉर्ड्स है, और आप दोनों ही कहीं ना कहीं लगे होंगे कि आपके डिपार्टमेंट में या आपके जो ग्रुप हैं उनमें जो है सुलह हो जाए, जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे से बातचीत कर पाओ या अपना जो है वो <laughs> टाइम फिक्स कर पाओ या सेटिंग कर पाओ, ठीक है। आ, इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स है, ये पर्सन आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि आप उनके लिए कितने महत्वपूर्ण हो और वो आपके लिए कैसा फील करता है। नेक्स्ट आ टू ऑफ कप्स है यहाँ पे और पेज ऑफ सॉर्ड्स है। जैसे मैंने कहा कि ये पर्सन आपके ऊपर निगरानी रखते हैं, या ये कह सकते हैं कि आपके ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं, आपका क्या कलर फेवरेट है, खाने पीना जो भी हो सकता है, तो आपके सोशल मीडिया अकाउंट से ज़्यादा वो आपके ऊपर फॉलो करते होंगे, क्योंकि आजकल जो है ये सिस्टम है भी कि आपको वहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जो यूजुअली लोगों को नहीं पता होती है, तो ऐसी एनर्जी है। और लास्ट में आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, ये बताना चाहता है, विक्ट्री क्रिएट करना चाहता है, पेज ऑफ कप्स भी आया, तो इनर चाइल्ड जो है उनका खुश है आपके साथ, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पे आ रही है। तो ये पर्सन आपको लाइक करते हैं, बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं और आपके साथ आना चाहते हैं और एफर्ट्स डालना चाहते हैं जिससे रिलेशनशिप क्रिएट हो पाए, उनका इनर चाइल्ड जो है वो खुशी महसूस करता है, हैप्पीनेस महसूस करता है और आप दोनों एक दूसरे के साथ आ पाओ, ऐसी सिचुएशन वो क्रिएट करने की इच्छा रखते हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स आपके लिए कि क्या आ रहा है इस पर्सन की तरफ से आपके लिए। ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट करने की इच्छा रखते हैं, बार-बार लगातार जो है आपके बारे में सोचते हैं। पहला ये कार्ड आ रहा है, आपकी तरफ बहुत फिजिकली अट्रैक्शन महसूस करते हैं और आपके साथ एक इंटीमेट मूवमेंट भी क्रिएट करने की इच्छा रखते हैं। नेक्स्ट आ रहा हार्मनी के तरीके से आया है और यहाँ पे आप उनके लिए बहुत ब्यूटीफुल हो या हैंडसम हो, जो भी जेंडर हो, तो एक फिजिकल अट्रैक्शन ज़रूर है यहाँ पे। चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। Passion, a magnetic seductive quality surrounds you at present, enjoy it. Next आ रहा है the past is now behind you, release it and embrace new possibilities, a new path is now available to you, follow it with faith. तो यहाँ पे यही चीज़ें जो पास्ट है वो आपके पीछे है, उसको रिलीज करना है, न्यू पॉसिबिलिटी या न्यू पाथ पे आना है और फेथ के साथ, विश्वास के साथ आगे बढ़ना है। नेक्स्ट आ रहा है freedom, there is nothing stopping you, the path is clear if you wanted to be. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि फ्रीडम है आप लोगों के बीच में, आपको कोई जो है रोक नहीं रहा है, आपको अपना पाथ जो है क्लियर है, आपका रास्ता क्लियर है, आपको आगे बढ़ते जाना है। तो ऐसी सिचुएशन है। चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ love मैसेजेस देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। टू love और have loved that is enough, ask nothing further. Next आ रहा है no one ever made a difference by being like everyone else. Next आ रहा है आपके लिए I crave your kisses. Next आ रहा है आपके लिए we were best, uh, we were friends but I wish we were more. Next आ रहा है आपके लिए गेट करेज एंड डेयर, तो हिम्मत जुटाना चाहते हैं, आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है लविंग केयरिंग और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए emotional intimacy is more sexy than physical intimacy और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए हनीमून। तो ये पर्सन इस तरीके के थॉट प्रोसेस भी रखते हैं, सोचते हैं और आपके साथ आना की इच्छा रखते हैं। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स आपके लिए। यहाँ पे जो है एक न्यू जॉब आ रही है, यहाँ पे मनी है, कार होम है, यहाँ पे एक हमसा आया है तो प्रोटेक्शन भी है, यहाँ पे जो है हॉर्स भी आया है, अबंडेंस से आ रही है, रीयूनियन भी आ रही है, हीलिंग है, यहाँ पे कैरियर है, blessings है। तो इस तरीके ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पे आ रही है। आप जो है बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो, आपकी डेस्टिनी चेंज हो रही है, आप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हो इस रिलेशनशिप में भी और लाइफ में भी और मनी की तरफ भी। तो सब तरीके से जो है आपकी लाइफ एक अलग ही चैप्टर पे या अलग ही पेस पे जो है वो जाने वाली है। चलिए देखते हैं कुछ सॉन्ग आपके लिए। पहला आ रहा है ए अजनबी दिल से मूवी का है, देख लेना कौन सा गाना है। नेक्स्ट आ रहा है हल्की हल्की सी, असीस कौर ने गाया है, देख लेना। और एक और देख लेते हैं आपके लिए, तू ही रे बॉम्बे मूवी का। तो इस तरीके के गाने जो आपके डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके का इमोशन जो है वो आप लोगों के बीच में रहेगा। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.